हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है Mobile Pathshala के YouTube चैनल पर। दोस्तों ये एस टेट का है ना एक कह सकते हैं कि गजब वीआईपी जान मतलब आई मीन जानदार बहुत ही गजब लेक्चर है ये। आप देख सकते हैं कि ये सवाल मतलब कितना प्यारा है, इतना प्यारा है कि मतलब कर सकते कि नहीं कर सकते आप, ठीक है, पहली चीज। और दूसरी चीज ये है कि बाबू जुड़ रहे हैं ना तो कम से कम लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट तो कर ही दीजिए, है ना। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करिए कि कितनी अच्छी क्लासें लगी, कितनी बेनिफिशियल लगी और क्या क्या और आप इसमें ऐड कराना चाहते हैं। बहुत सारी चीजें, मतलब जो भी चीजें आप चाहते हैं ऐड कराना वो भी हम यहाँ पे ऐड करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई इसमें पैसे वैसे नहीं लगने। तो फटाफट से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करना मस्ट है क्योंकि अगर आप हमें सपोर्ट नहीं करेंगे तो आप हम, हम आपको सपोर्ट कैसे करेंगे। तो आप हमें सपोर्ट करिए, हम आपको सपोर्ट करेंगे। बहुत बढ़िया बढ़िया एक यूनिक सवालों की सीरीज यहाँ पे लेके हम आपके सामने रोज उपस्थित होते हैं। तो फटाफट से आप सभी लोग लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। शेयर तो कर ही दीजिए अपने दोस्तों में, जो भी बच्चे पढ़ने वाले हैं या जो भी जो, जो भी बच्चे पढ़ना चाहते हैं वो सभी लोग है ना पढ़ने के लिए जुड़ जाएं। साथ साथ हमारे telegram channel को ज्वाइन करना जरूर ना भूलिए भाई। telegram channel को ज्वाइन करना इसलिए ना भूलिए क्योंकि ये क्लास की सारी पीडीएफ अगर आप कभी मन और आपका प्रैक्टिस करने का आप वीडियोस नहीं देखना चाहते तो कम से कम telegram channel पर रहेंगे तो ये सारी चीजें आपको एज इट इज ही पीडीएफ के रूप में मिल जाएंगी। तो फटाफट से आप सभी लोग telegram channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। और बहुत सारे दोस्त हमें Facebook से भी लाइव देखते हैं तो वहां से आप सभी लोग एक पॉजिटिव चीज जो ले सकते हैं वो ये है कि आप वहां से YouTube चैनल के लिंक पे ज्वाइन हो सकते हैं, YouTube चैनल के लिंक पे। और लिंक हर बार हम कमेंट करा के रखते हैं आपके कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो ये काम फटाफट से कर लीजिए। आइए क्लास शुरू करते हैं। अब आपका सवाल और हमारा सवाल और आपका जवाब, चलिए फटाफट से कमेंट करिए क्या होगा इसका जवाब। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा। अच्छा दूसरी चीज ये है बाबू कि हम अगर एक से लेके पैंतीस तक अगर कोई काम करना चाहते हैं तो अगर मुझे नंबर ऑफ टर्म पता चल जाए, नंबर ऑफ टर्म, अब नंबर ऑफ टर्म क्या होती है बाबू? पदों की संख्या, पदों की संख्या। तो पदों की संख्या का फॉर्मूला ये होता है बाबू, लास्ट वाला नंबर यानी कि थर्टी फाइव माइनस पहला वाला नंबर यानी कि इलेवन बटा कॉमन डिफरेंस यानी कि वन और प्लस का वन। ये होता है बाबू आपके टर्म निकालने का फॉर्मूला। तो यहां घटाओगे चौबीस आया, चौबीस और एक पच्चीस, यानी कुल मिला के बाबू जो नंबर ऑफ टर्म है ना वो पच्चीस है। कितना है तो बाबू ये पच्चीस है। अब आपको चाहिए क्या? सम चाहिए, सम ऑफ ट्वेंटी फाइव नंबर। तो इसका फॉर्मूला होता है एन बाई टू। तो पदों की संख्या कितनी है? पच्चीस, तो पच्चीस बटा दो और ए प्लस एल यानी कि पहला और लास्ट वाला नंबर, तो फोर्टी सिक्स। यहां से काट देंगे तो आएगा तेईस दूना छियालीस और पच्चीस से गुणा करो तो पच्चीस या पचहत्तर के पांच कैरी के साथ पच्चीस दूना पचास और सात संतावन।
संतावन। तो पांच सौ पचहत्तर आपका रियल आंसर हो गया। एकदम दबा के एकदम शेयर करिएगा, दबा के एकदम शेयर करिए। अच्छा सवाल है जो देखो बहुत सारे टीचर्स ऐसे होते हैं ना कि एक से लेके वो पहले पैंतीस तक घटाते हैं, फिर एक से लेके आपको नौ दस तक घटवाएंगे, फिर जाके आंसर देंगे। मैंने एक ही लाइन में आंसर दे दिया आपको, एक ही लाइन में आंसर। देखो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसको डिविजिबिलिटी रूल नहीं आया तो वो divisibility rule, divisibility rule, divisibility rule must है, दिस इज मस्ट, मस्ट। और कहां कहां ये काम नहीं आता है डिविजिबिलिटी रूल, कहां कहां नहीं, यहां भी काम आएगा। नौ से डिविजिबिलिटी का रूल ये होता है बाबू, संख्याओं के अंकों का जोड़, तो सात और सात चौदह, चौदह में चार और जोड़ दो हो जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह जैसे ही आया वैसे ही नंबर हमारा क्या हो गया बाबू, वैसे ही हमारा नंबर नौ से डिवाइड हो गया। तो पी की वैल्यू क्या है, पी की वैल्यू फोर है। फटाफट से झटा झट से आप ये सारे ही सवाल करके हमें बताइए आंसर क्या होगा। चलिए भाई बॉडमॉस का सवाल है, एकदम बाबू इजी सवाल है, करो फटाफट से। तो करो दोस्तों क्या होगा, देखो उन्नीस से पहले बॉडमॉस कहता है कि सबसे पहले भाग दे दो, उन्नीस दूना अड़तीस, अब दो आया दो बचा, दो गुणा तीन प्लस फाइव, तो तीन दूना छह पांच ग्यारह। बताओ क्या दिक्कत है इसमें, बताओ क्या दिक्कत है, फटाफट से करो इसको, फटाफट से करो। इसका बाबू आपको बताना एच सी एफ, क्या बताना एच सी एफ। एक तरह से थर्टी क्वेश्चन अगर आप थर्टी क्वेश्चन अगर आप बहुत जल्दी जल्दी कर लेते हैं, बहुत जल्दी जल्दी कर लेते हैं तो आपकी स्पीड पता चल जाएगी कि आपकी स्पीड क्या है, व्हाट इज योर स्पीड. तो फटाफट से करिए। एच सी एफ आपका कितना है बाबू, एच सी एफ आपको बताना है, एच सी एफ आपको बताना है, थर्टी सेकंड से भी कम टाइम लेना आपको, थर्टी सेकंड से भी, थर्टी सेकंड से भी कम टाइम लेना है। एच सी एफ क्या होता है, ऊपर वाले का एच सी एफ नीचे वाले का एल सी एम, तो तीन का, अरे ये क्या दे दिया, ये गलत है, ये तीन हो गया और नीचे हो गया एक, तो तीन आपका रियल आंसर है। एच सी एफ आपका क्या हो गया, तीन होगा, एच सी एफ क्या होगा, तीन होगा, एच सी एफ क्या होगा, तीन, एच सी एफ क्या होगा, तीन होगा। नेक्स्ट ये सवाल देखिए, फटाफट से करिए, फटाफट से, फटाफट से करिए। आइए मैं बताता हूं कैसे होगा ये, मैं आपको बताता हूं कि कैसे होगा ये। A square minus B square, एक काम कर दो ना फटाफट से इन सभी को जोड़ दो, जोड़ दो सभी को, तो हो गया टेन, टेन के जीरो कैरी हो गया वन, तीन तीन छह, इसका स्क्वायर माइनस, इन सभी को घटाओ तो आएगा चार, चौदह का स्क्वायर। अब कर दो छह जाके छत्तीस सौ माइनस वन नाइन सिक्स, घटा दो, यहाँ हो गया फोर, ये हो गया जीरो, तो फोर जीरो कहाँ ये है, चौंतीस, चौंतीस, चौंतीस दशमलव जीरो चार, चौंतीस दशमलव जीरो, कितना समय लग रहा है, नहीं लगना चाहिए, तीस सेकंड से ज्यादा समय लग रहा तो फिर ये आपके लिए एक, एक रिकॉल टाइम है, एक रिकॉल टाइम है। आप जाके फिर से दोबारा वो आप जिसको हम कहते हैं कि कॉन्सेप्ट क्लासेस को जाके पढ़िए, और कॉन्सेप्ट क्लासेस पढ़ने के बाद ही फिर इसके बाद आइए और प्रैक्टिस सेट में इतना बूस्ट करके आइए कि जैसे ही आपको सवाल दिया जाए वैसे ही आप देखते ही सवाल बिना पेपर पेन के आप देने का मादा रखें, तब तो सही है, नहीं तो फिर आपकी तैयारी भी बहुत पीछे भी है ना। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या कह रहा है कि तीन नल ए बी सी एक टंकी को भरने में बीस सत्ताईस चौवन मिनट लेते हैं, बीस सत्ताईस चौवन, बीस छब्बीस चौवन, सॉरी सत्ताईस छब्बीस, सत्ताईस छत्तीस चौवन। तो सत्ताईस छत्तीस चौवन में आप एक काम करो, आप सत्ताईस को कॉमन ले लो, उठा लो फटाफट से। तो सत्ताईस को उठाया, देखो नौ यहाँ भी कट जाएगा, नौ चौका छत्तीस और सत्ताईस दूना चौवन। तो एक काम करो चार उठा लो, तो सत्ताईस गुणे चार ये आपका क्या हो गया, ये आपका एलसीएम हो गया, ये आपका एलसीएम हो गया। अब फटाफट से ये बताओ कि इसकी क्षमता क्या होगी, ए की क्षमता बता दो, बी की क्षमता बता दो और सी की क्षमता बता दो। फटाफट से सारे लोगों की क्षमता है, फटाफट से बता दो। तो सत्ताईस से काटा इसकी क्षमता चार हो गई, छत्तीस से काटा इसकी क्षमता तीन हो गई, और चौवन से काटा तो भैया इसकी क्षमता दो हो गई। अब तीनों की क्षमताएं जोड़ दोगे तो हो जाएगा कितना, चार दो छह तीन नौ। तो अब नौ क्षमता से नौ तिया सत्ताईस, यानी कि कुल मिला के बारह ही घंटे में हो जाएगा काम तमाम। बारह ही घंटे, बारह मिनट है, घंटे नहीं है, बारह मिनट है, घंटे नहीं है, ये बारह मिनट है। हम्म चलो नेक्स्ट, कह रहा दो पाइप एक्स वाई किसी टंकी को क्रम से छह घंटे में भर सकते हैं। बाबू दो पाइप है एक्स और वाई, और ये मिलकर किसी टंकी को बाबू भरते हैं कितने देर में, छह घंटे में। कितने देर में, छह घंटे में। कह रहा है कि पाइप जेड टंकी को खाली करने में चार घंटे लेता है, जेड खाली करने में चार घंटे लेता है। अच्छा सवाल है। कह रहा है कि तीनों को खोल दिया जाता है तो बताओ टंकी कितने देर में भर जाएगी, बताओ बताओ बाबू। तो ये आप जानते हैं कि इन दोनों का क्या ले लेंगे एलसीएम, और एलसीएम आएगा बारह के, छह दूना बारह और चार तिया बारह। और अगर ये खाली कर रहा है तो इसका मतलब ये होगा माइनस, ये खाली कर रहा है तो क्या होगा, ये माइनस। अब एक बात बताओ, मैंने आपको एक नहीं हजार बार बताया है क्या कि अगर खाली करने वाले की क्षमता ज्यादा है और भरने वाले की क्षमता कम है, इसका मतलब टंकी खाली होगी। और अगर भरने वाले की क्षमता ज्यादा होगी और खाली करने वाले की क्षमता कम होगी तो मेरे दोस्तों फिर टंकी भरेगी, खाली नहीं होगी। इसका मतलब यह कि टंकी भरी हुई है, खाली करनी है, तो दोनों को आप एक साथ खोल लो, तीनों को एक साथ खोल लो, तो बताओ ये हो जाएगा माइनस वन की इफिशियंसी, रिजल्ट जो आएगा वो माइनस एक की इफिशियंसी, और एक की इफिशियंसी के साथ खाली होगा तो बारह बाबू घंटे में हो जाएगा, बारह घंटे में हो जाएगा खाली। तो टंकी, अबे फालतू बकवास है। ऑप्शन दूसरा लिखो, ई बराबर बारह, ऐसे लिखो ई बराबर बारह के, तो ऑप्शन की दिक्कत है बस और कुछ भी नहीं है। ई बराबर बारह के, ये आपका सही जवाब है, बाकी छोड़ो, बाकी हमें क्या दिक्कत है। नेक्स्ट देखो कह रहा है कि समबाहु त्रिभुज की भुजा के विकर्ण के बराबर है।
समबाहु त्रिभुज की भुजा वर्ग के विकर्ण के बराबर है। यदि वर्ग की भुजा टेन है तो ऑब्वियसली बाबू वर्ग का विकर्ण ये होगा। अरे हमने पढ़ाया है ये चीज, कॉन्सेप्चुअल बिल्कुल पढ़ाया है कि अगर ये ए हो, ये ए हो, तो ये बाबू ए रूट टू होगा, ए रूट टू होगा। तो ये दस, ये दस, तो ये दस रूट टू नहीं होगा, होगा। और कह रहा है यही बाबू समबाहु त्रिभुज की भुजा है। अब आपसे कह रहा है कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो आप जानते हैं कि रूट थ्री बाई फोर और ए स्क्वायर होता है, है ना। तो रूट थ्री इसका करो दस दूना दो सौ बटा चार, चार पंजी बीस यानी कि पचास रूट थ्री, पचास रूट थ्री आपका उत्तर है, पचास रूट थ्री आपका उत्तर है, पचास रूट थ्री आपका उत्तर है, पचास रूट थ्री के आपका उत्तर है। नेक्स्ट नेक्स्ट सवाल कह रहा है एक वस्तु का अंकित मूल्य छिहत्तर सौ है तथा उसका विक्रय मूल्य, देखो अंकित मूल्य दिया है छिहत्तर सौ, अंकित मूल्य कितना दे दिया छिहत्तर सौ, और बाबू उसका कह रहा है विक्रय मूल्य जो है वो फाइव फोर सेवन टू है। तो इसका मतलब बाबू छिहत्तर सौ से चौवन सौ बहत्तर बेच रहा है, इसका मतलब छूट दे रहा है। फटाफट से बता दो कितना छूट दे रहा है। आठ यहाँ छूट देगा, दो यहाँ छूट देगा, एक यहाँ छूट देगा और एक ही यहाँ और बचेगा। एक बचेगा, कितना बचेगा? नहीं, दो बचेगा। तो इक्कीस सौ अट्ठाईस रुपए छूट है। अब यही आपको बताना है कि इक्कीस सौ अट्ठाईस रुपए छिहत्तर सौ के कितने परसेंट है। तो छिहत्तर सौ कितने परसेंट है, आप ऐसे ही देखो, ओरली देखो कि ये इक्कीस है, है ना, तो तीन बार जाएगा, है ना, तीन बार जाएगा, तो कुल मिला के जो छूट आएगा ना वो कम से कम इकतीस परसेंट तो आएगी ही आएगी। या कर लो यार, करना ही पड़ेगा, है ना। तेरह से काटो, उन्नीस से काटो, उन्नीस चौका छिहत्तर, ठीक है, तो उन्नीस से काटो, उन्नीस से संतावन, उन्नीस से कम उन्नीस हो गया, दो हो गया इक्कीस, बाईस, उन्नीस से कम उन्नीस हुआ, चार हो गया, अब उन्नीस दूना अड़तीस, है ना, उन्नीस दूना अड़तीस, ठीक है, और चार हो गया चार से यहाँ, चार से काटो, तो चार से काट दिया तो चार, चार, अबे यार देखो, चार दूना आठ और चार अठे बत्तीस, ठीक है, और बटा सौ, परसेंटेज निकालना तो गुणा सौ भी तो करना पड़ेगा, ये कट गया तो ट्वेंटी एट परसेंट। मैंने कहा ना कि थर्टी परसेंट के आसपास आएगा, इसलिए मैंने कैलकुलेशन कर लिया है थर्टी परसेंट के आसपास। तो ये बहुत सारे ऑप्शन थे, इसलिए मुझे कैलकुलेशन करना पड़ा। नेक्स्ट सवाल देखो, कह रहा है एक वस्तु का विक्रय मूल्य बयालीस सौ नब्बे रुपए है, चौंतीस परसेंट की छूट दी जाती है, तो अंकित मूल्य बताओ। बाबू बयालीस सौ नब्बे ये आपका क्या है विक्रय मूल्य, और आपको चौंतीस परसेंट की छूट दी गई थी, चौंतीस परसेंट की आपको क्या दी गई थी, छूट दी दी गई थी, छूट दे दी गई थी, छूट दे दी गई थी कितने परसेंट की, चौंतीस परसेंट की, तो इसका मतलब आपने वस्तु को छाछठ में बेचा था, है ना, तो गुणा सौ कर दो, तो ग्यारह से काटो, ग्यारह छक्का छाछठ, ग्यारह से यहाँ काटो तो ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस और ग्यारह नवा निन्यानवे, छह से काटो तो बाबू हो जाएगा ये तेरह और यहाँ हो जाएगा पचास के, तो तेरह पच्चीस पैंसठ यानी कि छः सौ पचास, तेरह पच्चीस पैंसठ मतलब पैंसठ सौ, पैंसठ सौ, पैंसठ सौ है ना, काट पीटी तो मजा आना था। नेक्स्ट सवाल देखो, देखो एक्स से एक्स गया, दो चौके आठ, दो तीन छह, अब सीपी को तीन लो, एसपी को चार लो, तीन में खरीदा चार में बेचा, एक का प्रॉफिट, एक का प्रॉफिट किस पे, तीन पे, एक का प्रॉफिट तीन पे का मतलब क्या है, तैंतीस से एक बटा तीन, तैंतीस एक बटा तीन परसेंट का प्रॉफिट, तैंतीस एक बटा तीन परसेंट का प्रॉफिट, ये रहा, ये आपको उत्तर रहा। तो विद इन थर्टी सेकेंड आपको क्वेश्चन कर देने हैं, मैं बार बार कह रहा हूं यही चीज, ठीक है। और ऐसा सवाल तो है भी नहीं कि आपको थर्टी सेकेंड से ज्यादा लगे। एक दुकानदार अपनी वस्तु का क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, क्रय मूल्य पर बेचने का दावा मतलब सौ रुपए में खरीदा तो सौ में बेचने का ही दावा कर रहा है, लेकिन कह रहा है वो सौ ग्राम के बदले बाबू अस्सी ग्राम देता है, यानी कि सौ ग्राम के बदले वो अस्सी ग्राम की ही वस्तु देता है, यानी अस्सी रुपए अपना क्रय मूल्य वो देता है। आपको तो दे दिया उसने सौ रुपए की वस्तु, वो आप समझ रहे हैं, लेकिन उसने दिया कितना, मात्र अस्सी रुपए की चीज, लेके जाओ ढो अस्सी रुपए की चीज, तो कितना उसने मार लिया, बीस रुपए मार लिया, क्रय मूल्य क्या निकला उसका अस्सी, तो बीस सौ के अस्सी एक बटा चार और एक बटा चार गुणे सौ कर दो, तो इस हिसाब से मेरा पच्चीस परसेंट आ जाएगा उत्तर, आ जाएगा पच्चीस परसेंट मेरा उत्तर, आ जाएगा मेरा पच्चीस परसेंट उत्तर, पच्चीस परसेंट मेरा क्या आ जाएगा उत्तर, क्या आ जाएगा पच्चीस परसेंट मेरा उत्तर। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट, चीनी के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, उसकी खपत में कितने परसेंट कमी की जाए कि कोई परिवर्तन ना हो। बाबू मूल्य में वृद्धि सौ से एक सौ दस मूल्य हो जाता है। अब मूल्य मतलब देखो प्राइस ऐसे बढ़ेगा और खपत ऐसे घटेगी, तो सौ से कितना जा रहा है एक सौ दस, कितनी कमी दस की, किस पे एक सौ दस पे, एक बटा एक सौ दस का मतलब क्या होता है नौ, सही एक बटा इतना परसेंट, इतना उसको कमी करनी पड़ेगी, इतना उसको कमी करनी पड़ेगी, यानी कि nine is to zero nine nine, ठीक है। नेक्स्ट देखो कह रहा है यदि किसी वृत्त की त्रिज्या में तीस परसेंट की कमी, बाबू करो करो और कोई चारा ही नहीं है और कोई ऑप्शन नहीं है, करो। और अगर नहीं कर पा रहे तो पुरानी क्लास से बहुत ही स्टेट में हमने बिल्कुल डिटेल पढ़ाया है, एकदम ऐसे ना लगता था, मुझे भी लगता था टाइम ही टाइम है, तो टाइम ही टाइम, तो टाइम का मैंने भरपूर एकदम है ना उसको एकदम कूट कूट के बिल्कुल एकदम आपको मतलब वहां पे एक तरह से कह सकते हैं कि मिश्रण बनाया हुआ है। और जाइए बस उठाइए एक एक चम्मच डेली, यानी कि एक एक लेक्चर डेली, डेली एक एक लेक्चर लीजिए, मेरी गारंटी है, मैं ये आपको गारंटी लेता हूं कि आप सारे ही सवाल बिल्कुल एकदम लल्लन टाप तरीके से कर सकते हैं, इसमें कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक है।
कौन दिक्कत नहीं है बबुआ, तीस परसेंट कह रहा है कमी। अब त्रिज्या में तीस परसेंट कमी किया, यानी कि पहले त्रिज्या सौ थी और अब त्रिज्या कितनी होगी, सत्तर होगी, यानी पहले अगर त्रिज्या दस रही होगी तो अब त्रिज्या सात हो गई होगी। बस सीधी सीधी इतना ही बात है। कह रहा क्षेत्रफल में बताओ कितने परसेंट कमी। बाबू क्षेत्रफल निकालने के लिए इसका स्क्वायर कर दो दोस्तों, तो बताओ क्षेत्रफल में कितनी कमी होगी। अरे सीधे दिख रहा है इक्यावन परसेंट का, सीधे इक्यावन परसेंट दिख रहा है बाबू। अरे इक्यावन की कमी सौ पे इक्यावन परसेंट ही होगा। नेक्स्ट, राजेश तथा महेश की आय का अनुपात नौ अनुपात तेरह है, उनकी आय में बीस हजार का अंतर है। ये है बाबू राजेश की आय, ये है रमेश की आय। आपसे कहा जा रहा है इनकी आय में जो अंतर है वो चार का है, तो चार बराबर बीस हजार के, बीस हजार के, तो एक बराबर, एक बराबर, एक बराबर बताओ पांच हजार के। महेश की क्या आय होगी, तो महेश का ये रहा, यानी कि पंद्रह तेरह पच्चीस पैंसठ हजार, तेरह पच्चीस पैंसठ हजार, मतलब इस वाले की वैल्यू पूछ रहा है तो पांच हजार का गुणा कर दो, यानी कि पैंसठ हजार, पांच हजार का क्या कर दो, गुणा कर दो, तेरह पच्चीस पैंसठ हजार। नेक्स्ट, नौ विद्यार्थियों के समूह का औसत क्या है, तिरालीस है। फटाफट से इसको करो, और ऐसे सवाल तो हमने बता रखे हैं आपको, एलिगेशन से कर लेना बाबू, मैंने बताया था। कह रहा है कि नौ विद्यार्थियों के एक समूह का औसत कितना, फोर्टी थ्री की है। जब एक नया विद्यार्थी समूह में शामिल हो जाता है तो बाबू जो औसत था ना वो फोर्टी फाइव हो गया, यानी ये आपका है क्या एवरेज औसत। और नौ विद्यार्थियों का जो औसत था वो था फोर्टी थ्री, और एक जो विद्यार्थी शामिल हुआ उसको आपको औसत नहीं पता है, तो फटाफट से इसको ऐसे कर लीजिए एलिगेशन लेके। तो यहां घटाया तो आएगा दो, यानी एक बराबर दो के तो नौ बराबर अट्ठारह के, नौ बराबर बाबू किसके अट्ठारह के। अच्छा एक चीज बताऊं, ये वाला नंबर अगर इससे छोटा है तो ये वाला नंबर, ये वाला नंबर इस वाले नंबर से बड़ा होगा। तो एक काम करो, बड़ा कैसे आएगा, इन दोनों को जोड़ लो, तो नौ सॉरी आठ पांच तेरह की तीन कैरी हो गया एक, और ये हो गया छह, तो तिरसठ, तिरसठ। बाबू जो नया वाला बच्चा आया था ना उसका औसत उम्र कितना था, तिरसठ, उसकी उम्र कितनी थी, तिरसठ वर्ष थी, ठीक है। ये अगला सवाल है, इस पे जरा नजर दौड़ाओ और बताओ मुझे क्या होगा आंसर, क्योंकि बाबू ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज का सवाल है। और एक चीज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना ये देना चाहता हूं कि बाबू चक्रवृद्धि हमने एक ही लेक्चर में खत्म किया है। संडे का वो दिन था, मुझे अच्छी तरह याद है, और संडे को हमने पूरी तरह से चक्रवृद्धि ब्याज खत्म कर दिया था। प्रॉफिट लॉस और चक्रवृद्धि ब्याज एक ही सेशन में हमने खत्म किया था। देखिए जरा इसको, कह रहा है एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश करने से दो वर्ष में, दो वर्ष में कितना हो जाती है, इतना हो जाती है। यदि मूलधन इतना है तो ब्याज दर बताओ। यानी सीधी सीधी बात है कि हजार रुपए से वो सीधे इतना हो जाती है। आप एक काम करो, अनुपात ले लो, तो सौ से ये एक सौ इक्कीस हो जाती है। अब दो वर्ष दिया तो स्क्वायर रूट ले लो, यानी यहाँ दस यहाँ ग्यारह, तो एक से ग्यारह इसका मतलब एक वृद्धि दस पे। परसेंट निकालना तो गुणा सौ कर दो, ये दस परसेंट आ रहा है, दस परसेंट आ रहा है, दस परसेंट ही आ रहा है ना, मात्र दस परसेंट, मात्र दस परसेंट। इकाई का अंक बताओ बाबू फटाफट। हमें देखो कुछ नहीं, छह पांच ग्यारह के एक, बस कुछ भी नहीं करना था। सर जी इतना जल्दी कैसे हो गया? बाबू इतना जल्दी इसीलिए हुआ है क्योंकि मैं जानता हूं, मेरी प्रैक्टिस है, मैं प्रैक्टिस करके आता हूं। और ईमानदारी से बताऊं, कसम से बता रहा हूं, कसम से बता रहा हूं कि इन सवालों को मैं एक भी बार देख के नहीं आता, कसम से बता रहा हूं इन चीजों को। ये मैं आके यहीं पे देखता हूं आपके सामने ही ना, बिल्कुल नहीं, मैं कसम से बता रहा हूं, इतना टाइम ही नहीं होता कि मैं सवालों को देख के आऊं। मैं ऐसे कंटेंट बना के एक बार मैं भेज देता हूं इनको, टाइपिंग टाइप हो जाता है, और मैं इसको एक बार भी नहीं चेक करता कि हाँ मैं इतना इनके भरोसे रहता हूं बच्चों के जो यहाँ पे टाइपिंग करते हैं कि ये करेक्ट टाइप करेंगे, और मैं सिर्फ सवाल आके देखता हूं यहीं पे जब आपके आपको पढ़ाता हूं तो ही, बाकी कसम से मैं सवालों को देखता भी नहीं। ठीक है, बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखो पांच पे कितनी भी पावर हो लास्ट का डिजिट पांच ही होगा, छह पे कितनी भी पावर हो लास्ट का डिजिट छह ही होगा, तो और छह पांच ग्यारह हुआ यानी कि लास्ट का डिजिट कितना होगा, एक। तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। आप पच्चीस के पच्चीस सवाल, बीस के बीस सवाल, तीस के तीस सवाल, जितने भी सवाल आपके एग्जाम में आएंगे उतना हंड्रेड परसेंट आप क्लियर करके जाएंगे। आया ना? ठीक है। कह रहा इनमें बताओ कौन सी भिन्न बड़ी है, तो ये मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये आप खुद बताएंगे मुझे। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स खुले हैं, आप जरूर बताइए कि कौन सा बड़ा होगा। बाबू देखो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, आप बता रहे हो कि नहीं बता रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, नुकसान तो आपका है। ये सवाल मैं देके जा रहा हूं तो क्यों देके जा रहा हूं, मुझे ये लगेगा ना कि बच्चे कमेंट करेंगे, बच्चे जवाब देंगे। आप नहीं जवाब दे रहे, आप इसको इग्नोर कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? या तो आप सीरियस नहीं है, हम तो सीरियस ही हैं, या तो सीरियस नहीं है, या तो फिर आपको कुछ करना ही नहीं जिंदगी में। दोनों चीजें होती हैं। सीरियस हैं तो जो जो टीचर देखो जो सवाल दिए जाते हैं उसका कमेंट कम से कम कमेंट बॉक्स में करना चाहिए, कमेंट बॉक्स में करो और बताओ फिर क्या होगा आंसर। ये देखो ये आपका रिपीटेड सवाल है, ये रिपीटेड है, इसको मैं ऐसे रख देता हूं। नेक्स्ट कह रहा है कि कमल अपनी कुल यात्रा का चार बटा पांच भाग रेलगाड़ी द्वारा तय करता है। चार बटा पांच भाग, तो पांच में से बाबू चार भाग वो रेलगाड़ी द्वारा तय करता है और एक भाग बचा हुआ कह रहा वो है पंद्रह बस द्वारा तय करता है। तो कुल यात्रा बताओ, तो एक बराबर पांच पंद्रह के, तो पांच बराबर पंद्रह गुणे पांच, तो कुल यात्रा है पचहत्तर किलोमीटर की। कुल यात्रा पचहत्तर किलोमीटर की है, है ना, कुल यात्रा पचहत्तर किलोमीटर की। ये जरा सवाल देखो, इसमें शांत जल में एक व्यक्ति बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गति कर सकता है, धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, धारा के अनुकूल दिशा में कुछ दूर जाने में जितना समय लगता है उससे चार घंटा अधिक समय वापस आने में लगता है, यानी कि प्रतिकूल चलने में लगता है। तो ये बड़ा अच्छा सवाल है और मैंने इस टाइप के कल सवाल बताए हुए थे, है ना, बताए थे, एक दो दिन पहले सवाल बताया था मैंने, ये मुझे नहीं पता बट एक दो दिन पहले मैंने सवाल बताया था। मैंने ये कहा था कि बाबू अगर धारा के साथ चलूंगा तो धारा की चाल और मेरी चाल प्लस हो जाएगी, यानी कि बारह और तीन पंद्रह, और धारा के विपरीत चलूंगा तो मेरी चाल में से धारा की चाल माइनस हो जाएगी, यानी कि बारह में से तीन गया तो नौ। अब चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, ये मुझे पता है, तो दूरी और बटा समय, तो कह रहा समय मान लो टी ले रहा है और ये कितना टाइम ले रहा है बाबू, इससे चार गुना, इससे चार गुना फोर्टी, कितना फोर्टी। देखो टी से टी गया, डी से डी गया, तो पंद्रह बटा नौ, ये जाएगा ऊपर, ये जाएगा ऊपर, ये जाएगा ऊपर। डिस्टेंस क्या करूं बताओ, डी से डी कट जाएगा। मैंने कुछ गलती तो नहीं किया ना, धारा के अनुकूल दिशा में जाने पे, ठीक है। जितना समय लगता है उससे चार घंटा अधिक, ओहो ये सवाल है, चार गुना नहीं है, चार घंटा अधिक है, तो ये तो मैं कह रहा हूँ टी कटेगा नहीं बाबू, टी नहीं कटेगा, ठीक है, चार घंटा अधिक कह रहा है ना, तो अभी तो मैं कह रहा हूँ यार ऐसे होगा सवाल, ये कट गया लेकिन ये नहीं कटेगा, ये ऊपर जाएगा तो टी प्लस फोर बटा टी, ठीक है जी। अब पंद्रह टी बराबर nine T thirty six plus thirty six, इधर जाएगा तो थ्री टी, थ्री टी बराबर छत्तीस के, टी बराबर बारह के, टी बराबर बारह के, यानी कि बारह घंटे में टोटल काम हो जाता है। बारह घंटे में आप पहली बार वापस आए थे, हम्म, तो दूरी निकालनी है तो चार और गुणा समय कर दो तो हो जाएगा कुल मिला के, बताओ, बोलो बताओ बाबू। तो बारह तीन छत्तीस, नौ चौका छत्तीस, ये तो बिल्कुल सही है, एक सौ अस्सी आएगा, हमें तो ये लग रहा है एक सौ अस्सी किलोमीटर आना तो यही चाहिए, नहीं है तो बना दो, एक ऑप्शन और लिख लो यहाँ पे, एक सौ अस्सी किलोमीटर, इसको चेक करके बना लेना, ठीक है, चेक कर लेना और बना लेना, चेक कर लेना एक बार, ठीक है, मेरे कहने पे एक बार चेक कर लेना। नेक्स्ट सवाल देखो, ये बाबू है बारह का स्क्वायर, बारह इसमें जोड़ दो तो पंद्रह जीरो नाइन और बारह, नौ दो ग्यारह के कैरी हो गया एक, जहां दो हो जाएगा पंद्रह। अब इसको कैसे करें बताओ, ये देखो या तो ये इकतालीस का है, मतलब देखो ऐसे करो कि नौ किसके स्क्वायर के लास्ट में आता है, एक से लेके नौ तक के स्क्वायर के लास्ट में यूनिट डिजिट किसका वन आता है, तो नौ और एक का, अब इन दोनों को छोड़ दो, इस पे आ जाओ। ये किसके स्क्वायर के आसपास है, करीब है, तो तीन के, तो या तो इकतीस का या तो ये सैंतीस का है। इकतीस का है नहीं, ये उनतालीस का ही है। हाँ ये उनतालीस का ही, इकतीस का नहीं है ये, क्योंकि इकतीस का होता है आठ सौ समथिंग, ये उनतालीस का है। इकतीस का आठ सौ इकतालीस के आसपास होता है, मुझे याद है। नेक्स्ट, सॉरी नौ सौ इकतालीस होता है, मैं भी भूल गया, नौ सौ इकतालीस, ठीक है। ये देखो, ये इसका मान बताओ फटाफट से, तो क्या करें बताओ, बताओ गुरुजी हम क्या कर सकते हैं, हम बताते हैं क्या कर सकते हैं आप। इसको ले लो एक साथ, इसको एक साथ ले लो, इसको एक साथ ले लो, इसको एक साथ ले लो, A square minus B square, तो एक में ए प्लस बी यानी कि सात, एक माइनस बी यानी एक प्लस छः पाँच ग्यारह और एक, आठ सात पंद्रह और एक, यही तो होगा। अब देखो सात पंद्रह और ये सारे लगा लो, है ना, तो ग्यारह और पंद्रह कितना, छत्तीस, छत्तीस और सात कितना होता है, तैंतीस, छत्तीस सात तैंतीस, ये आपका उत्तर हो जाता है। नेक्स्ट, दो अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या, सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या कौन सी होगी, तो यही है, दो अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या, चार चौके सोलह चौके चौसठ, तो ठीक तो है, पूर्ण घन होनी चाहिए, ठीक तो है, सत्ताईस ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, एक्स वाई किसी कार्य को नौ दिन में पूरा कर लेते हैं, एक्स और वाई नौ दिन में, एक्स और वाई नौ दिन में, वाई और जेड बारह दिन में, जेड और एक्स अठारह दिन में, इनका एलसीएम हो जाएगा बहत्तर, है ना, बेहतर होगा, ठीक है। फटाफट इन सबका इस इफिशियंसी बता दो, तो नौ आठ बहत्तर, आठ हो गया, बारह छक्के बहत्तर और अठारह, अठारह चौके बहत्तर, छत्तीस भी हो सकता था क्या, छत्तीस भी हो सकता था, छत्तीस ही कर लो, है ना, फालतू चीजें करने की जरूरत नहीं, छत्तीस कर लो, छत्तीस भी कर लो, देखो छत्तीस हमारा एलसीएम आ जाता है इन सबका, तो नौ चौका छत्तीस, बारह तीन छत्तीस, अठारह दूना छत्तीस, इन दोनों को जोड़ लो और इसको दो गुना कर दो। ये फैक्ट होता है, इसको दो गुना कर देना, जब ये सारे मिले होते हैं ना, इनको दो गुना कर देना या तो क्षमता को आधा कर दो, दोनों ही चीजें क्यों होती हैं। तो चार तीन सात दो नौ, बस नौ से काट दो, नौ चौका छत्तीस, चार दूना आठ, कुल मिला के आठ घंटे में काम हो जाएगा, आठ दिनों में हो जाएगा काम खत्म। हाँ, ये क्या कह रहा है, एक्स वाई जेड में सबसे अधिक कुशल कौन होगा, ये तो बड़ा अजीब सवाल दे दिया। एक्स वाई जेड में सबसे अधिक कुशल कौन होगा, तो X Y Z, X plus Y plus Z निकालो पहले, तो नौ बटा दो मैंने किया था ना, नौ बटा दो का मतलब साढ़े चार, देखो एक्स वाई कितना है, चार है, जेड की वैल्यू पॉइंट का फाइव होगी, ये सबसे कम कुशल होगा, तो जेड वाला ऑप्शन कट गया। वाई और plus Z, Y plus Z ये तीन है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू वन पॉइंट फाइव आएगी, वाई की वैल्यू देखो क्या आएगी, तो आपसे कह रहा है कि Z plus X, Y plus Z और Z plus X, Z plus X, Z plus X, ये बाबू तीन के दो के, तो ये हो जाएगा कितना, दो निकालो यहाँ ढाई हो जाएगा। तो y की वैल्यू सबसे ज्यादा है, y की इफिशियंसी सबसे ज्यादा है, y सबसे ज्यादा इफिशियंट है। नेक्स्ट, P तथा Q को क्रमशः, P तथा Q एक टंकी को क्रमशः बारह छत्तीस घंटे भर सकते हैं, यदि दोनों पाइप को खोल दिया तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा। बाबू एलसीएम हो गया मेरा छत्तीस, बारह दिया छत्तीस, छत्तीस से कम छत्तीस, चार से काटो चार नौ छत्तीस, बस बात ही खत्म हो गई यार। ऐसे करो, ऐसे सवाल बहुत फास्ट करो, बहुत फास्ट। नेक्स्ट कह रहा है कि एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्र, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब होता है two pi R square, two pi R H होता है, सॉरी, ये चार सौ चालीस, ये हो जाएगा बाईस दूना चौवालीस, यानी कि बाईस दूना चौवालीस बटा सात गुणे आर, आर की वैल्यू में निकालनी है, ये टेन है, that is equal to forty four ten. देखो ये कट गया, तो आर की वैल्यू हो जाएगी सेवन। कैसे, ये वाला इधर चला जाएगा, आर की वैल्यू कितनी सेवन, आर की वैल्यू कितनी सेवन। नेक्स्ट, एक वस्तु का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य क्रमशः उनतालीस सौ साठ तथा छत्तीस सौ रुपए। देखो बाबू ये विक्रय मूल्य है और ये क्रय मूल्य है, ये क्या है, रुक जा बे, ये क्रय मूल्य है। कह रहा है यदि बारह परसेंट की छूट दी गई हो तो उसका अंकित मूल्य बताओ। बारह परसेंट की छूट तो अंकित मूल्य बताओ। पहले आप प्रॉफिट परसेंट निकाल लो फटाफट से, तो प्रॉफिट परसेंट हो जाएगा छत्तीस तीन सौ साठ, छत्तीस सौ का कितना परसेंट होगा, तो बाबू ये दस परसेंट होगा। तो प्रॉफिट परसेंट आपका दस परसेंट है, प्रॉफिट परसेंट क्या है दस परसेंट। अब फटाफट से एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया है, एमपी बटा सीपी बताया ना इसको, hundred plus profit upon hundred, hundred minus discount. MPCP की वैल्यू निकालो फटाफट से, बारह परसेंट की छूट थी, बारह घटाओगे तो आया कितना अट्ठासी नीचे, और यहाँ एक सौ दस। एमपी आपको नहीं पता है, एमपी आपको निकालना है, बट सीपी आपका कितना छत्तीस सौ, तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, यहाँ दस बजे आठ बटा, तो आठ से काटूं, काट देता हूँ भाई क्या दिक्कत है, आठ से काटूं तो आठ चौका बत्तीस, आठ पंजे चालीस, चार सौ पचास हुआ, तो एमपी और ये चला जाएगा इधर तो पैंतालीस सौ, एमपी बराबर पैंतालीस सौ, एमपी बराबर पैंतालीस सौ। कह रहा उसे कितना प्रतिशत बढ़ाया गया, अच्छा प्रतिशत पूछ रहा है कितना प्रतिशत बढ़ाया गया, तो देखो भाई ये छत्तीस था और ये पैंतालीस हो गया, यानी कि सीधे सीधे नौ सौ बढ़ा दिया, किस पे, छत्तीस सौ पे।
गुणा सौ। तो कई स्टेप में करना पड़ा इसे हमें, बट कोई दिक्कत नहीं है। छत्तीस से काटो नौ चौका छत्तीस, पच्चीस परसेंट बढ़ाना पड़ा। काट पीट मचा लेना, पच्चीस परसेंट आएगा, पच्चीस परसेंट बढ़ाना पड़ा, पच्चीस परसेंट बढ़ाना पड़ा, ठीक है जी। नेक्स्ट है आज का ये लास्ट सवाल है, आज इतना ही रखेंगे, आज लास्ट सवाल है। चलो, कह रहा है एक वस्तु का क्रय मूल्य पचपन सौ, उससे इतने परसेंट लाभ पर बेचा जाता है। बाबू इसको हम लिख सकते हैं ना नौ सही एक बटा ग्यारह, और इसका फ्रैक्शन हम लिख सकते हैं एक बटा नौ, बस इतना याद रखना, ठीक है। यदि वस्तु को बीस परसेंट छूट पर बेचा जाता है तो अंकित मूल्य ज्ञात करो, अंकित मूल्य ज्ञात करो। अच्छा जी, देखो भाई एक बात बताऊं मैं आपको, क्रय मूल्य आपका कितना है, ठीक है, विक्रय मूल्य यहीं से निकाल लो फटाफट से, निकालो भाई विक्रय मूल्य। अच्छा ये एक बटा ग्यारह होगा, मैं एक बटा नौ लिख रहा हूँ, सॉरी सो सॉरी, एक बटा ग्यारह होगा, एक बटा ग्यारह, इसका फ्रैक्शन एक बटा ग्यारह होगा। यानी अगर सीपी ग्यारह और सीपी पचपन सौ है तो विक्रय मूल्य क्या होगा बाबू, बारह होगा, है ना, तो बारह पंजे साठ, यानी कि छह हजार उसका क्या होगा, विक्रय मूल्य होगा। अरे सीधी सीधी बात है, ग्यारह बराबर विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य के ये है पचपन सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू हो जाती है पाँच सौ, तो बारह की वैल्यू कितनी होगी, छह हजार। अब कह रहा बाबू अगर ये छह हजार है विक्रय मूल्य, तो आपको अंकित मूल्य चाहिए तो मुझे उल्टा चलना पड़ेगा, यानी कि अस्सी बटा सौ, तो बीस चौके अस्सी, बीस पंजे सौ, चार से काटो, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, यहाँ डबल जीरो था, ठीक है। ठीक है बाबू, आज के लिए इतना ही रखते हैं, आज इतना ही, ठीक। और एक बात ईमानदारी से बताऊं बाबू, जो इस सवालों को नहीं कर पाएगा ना वो अपने आप को बहुत अभागा समझेगा, क्योंकि ये यूनिक सवाल है, ये कहीं से लिए नहीं गए, ये प्रीवियस ईयर पेपर के हैं, ये यूनिक सवाल हैं सारे। और इसको कर गए तो समझ लो फिर आपके बहुत सारी चीजें हो जाती हैं, बहुत सारी चीजें। करते रहिए, आज इतने ही रखते हैं, बाकी पढ़िए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you very much, bye bye, take care, शुभ रात्रि।